अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम Multimodal एक्सप्लेनेशन और इलस्ट्रेशंस का लास्ट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें हमें ये पता चलेगा कि हम कैसे मल्टीमीडिया को बच्चों के साथ एक्टिविटी डेवलप कर सकते हैं आप posters बनवाने में। यानी जो हम सिंपल posters बनवाते हैं उसमें मल्टीमीडिया अगर इंसर्ट हो जाए और उसके साथ कंबाइन कर लें तो कितनी इंटरेस्टिंग किस्म की चीज़ें हैं जो आप भी लर्न करेंगे, स्टूडेंट भी लर्न करेंगे और फिर आप देखिएगा कि उनका level of engagement, participation, critical thinking क्या होती है। हमारे पास वेबसाइट्स हैं जिसके ऊपर बहुत से फ्री टूल्स अवेलेबल हैं जो आप सेटअप कर सकते हैं literacy based digital poster activity के लिए, और उनको इस्तेमाल करते हुए उनकी लिस्ट बना के स्टूडेंट को आप उसकी प्रैक्टिस करा सकते हैं, अवेयरनेस दे सकते हैं, आप उन्हें खुद बना के दिखा सकते हैं और आप बच्चों को एक पोस्टर की असाइनमेंट दे सकते हैं जो लिटरेचर से रिलेटेड हो सकती है, जो किसी किताब का पोस्टर हो सकता है, जो किसी पोएम का पोस्टर हो सकता है, जो आने वाली किसी ड्रामेटिक एक्टिविटी का पोस्टर हो सकता है। इंस्टेड के बच्चे कागज़ इस्तेमाल करें, कलर सीजर इस्तेमाल करें, वो डिजिटल मीडिया इस्तेमाल कर सकते हैं। आ, बच्चे डिजिटल पोस्टर जब बना रहे होते हैं तो उनके पास जो बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर होता है जो आपके पेपर पेंसिल पोस्टर में नहीं होता, वो ये होता है कि वो अपनी आवाज़ों को रिकॉर्ड करा सकते हैं, वो म्यूज़िक को यूज़ कर सकते हैं, वो डिफरेंट किस्म की वॉइसेस को इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, आ, वो उसमें और वीडियो इंसर्ट कर सकते हैं और हाइपर लिंक क्रिएट कर सकते हैं। डिफरेंट रिसोर्सेज को मिक्स एंड मैच करके बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म का डिजिटल पोस्टर बना सकते हैं। आ, और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि जब बच्चे डिजिटल पोस्टर बनाते हैं तो वो कैसा होगा, उसके रंग कैसे होंगे, इसमें फ़ीचर्स क्या होंगी, उनकी अपनी फीलिंग क्या है उस किताब के बारे में, वो तमाम चीज़ें इस पोस्टर में इंटरेस्टिंग और मल्टी मॉडल्स के थ्रू इंसर्ट कर सकते हैं, जिसमें आवाज़ भी है, तस्वीर भी है, वीडियो भी है आ, और टेक्सचर भी हो सकता है इन सम और अदर वे। डिफरेंट वेबसाइट जो हमारे पास अवेलेबल हैं, इवन कि स्कूल्स की वेबसाइट जो अवेलेबल होती हैं, चाहे वो आपके पाकिस्तानी स्कूल हों या आपके बाहर के स्कूल हों, उसमें डिजिटल posters ऑलरेडी स्टूडेंट के बने हुए मौजूद होते हैं। अब वो एक बड़ी ही अहम रिसोर्स होती है जो आपके सीखने के लिए बहुत अहम है। एज अ टीचर आप देख सकती हैं कि बच्चों ने कितना इंटरेस्टिंग काम किया है, क्या क्या लिंक्स, कौन कौन से गैजेट, कौन कौन सी टेक्नोलॉजिकल जो रिसोर्सेज हैं उनको इस्तेमाल करके ये इंटरेस्टिंग पोस्टर बनाए हैं। आप उनकी लिस्ट बना सकती हैं, खुद सीख सकती हैं, बच्चों को सिखा सकती हैं और उनको असाइनमेंट में डिफरेंट तरीके से ये लिंक्स को इस्तेमाल करने के लिए एक मैंडेटरी प्रोसेस और रिक्वायरमेंट दे सकती हैं। आ, हम बच्चों को डिफरेंट किस्म के टॉपिक्स दे सकते हैं पोस्टर के, जैसे कि कोई कहानी की किताब ही है उसी का पोस्टर बनाना है, या कोई ड्रामेटिक एक्टिविटी है, या कोई थीम या कोई बहुत अहम दिन आने वाला है उसके बारे में आप पोस्टर बना सकते हैं। आ, बच्चे जो हैं वो पोस्टर कैसे बनाएंगे, उसका बैकग्राउंड क्या होगा, उसका स्टाइल क्या होगा, कितने हाइपर लिंक शेयर करेंगे, आप बच्चों से एक डिस्कशन करके एक गाइडलाइन डेवलप कर सकती हैं। अब मोस्ट ऑफ द टाइम जो हमारे पास यूटिलिटी के टूल्स अवेलेबल होते हैं वेबसाइट पे। आ, हम उन्हें मीनिंगफुल तरीके से बच्चों को इस्तेमाल करना सिखा भी सकते हैं, बता भी सकते हैं, उनके एग्जांपल्स भी दे सकते हैं। बच्चे पोस्टर कैसे बनाएंगे ये डिपेंड करता है बच्चों की भी level of familiarity with literacy assignment के ऊपर कि वो कितना गैजेट को चलाना जानते हैं, कितनी वेबसाइट को जानते हैं, कितने लिंक्स का पता है, और आपकी अपनी भी आ, जो स्किल्स हैं गैजेट को इस्तेमाल करने की उसके ऊपर। उसके अलावा बच्चे जो हैं टेक्नोलॉजी इंस्ट्रूमेंट को बहुत ही अच्छे तरीके से तब इस्तेमाल कर सकते हैं जब आपने उनको बहुत अच्छे तरीके से ये ऑलरेडी सिखाया हो और आपको ये चीज़ें पता हो कि जो आपने डिफरेंट ग्रुप्स बनाए हैं या जो आपके क्लास में डिफरेंट स्टूडेंट हैं उनमें से कौन स्टूडेंट हैं जो टेक्नोलॉजी में वेल वर्स्ड हैं और कौन से स्टूडेंट हैं जिन्होंने कभी मोबाइल के कैमराज इस्तेमाल किए भी हैं या नहीं किए, आ, क्या उनके घर में ये गैजेट अवेलेबल हैं भी या नहीं। तो आपको ये तमाम चीज़ें सामने रखनी है कि आपकी क्लास में बच्चे किस किस्म के हैं और उनके पास एक्सेस ऑफ टेक्नोलॉजी कैसा है और उनके पास प्रैक्टिस कैसी है। आ, बच्चे डेफिनेटली पोस्टर अकेले बना सकते हैं, पार्टनर्स के साथ बना सकते हैं। आ, अच्छी बात ये होती है ग्रुप वर्क में कि हम अपना नॉलेज शेयर करते हैं, अपने आइडियाज़ शेयर करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, जिससे हमारा नॉलेज और बेहतर होता है, आइडिया और पॉलिश होकर सामने आ सकता है। स्टूडेंट जो प्रोफिशेंट होते हैं टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने में वो दूसरे स्टूडेंट की मदद कर सकते हैं और दूसरे स्टूडेंट जो हैं आपको उनको टाइम देना चाहिए ताकि वो एक गैजेट को इस्तेमाल करने में अपनी थोड़ी सी एक्सपर्टीज़ डेवलप करें ताकि बेहतर पोस्टर बना के आपके सामने लेकर आएँ। एक बहुत अच्छी टेक्निक का ये भी होती है कि हमारे हमेशा हर क्लास में कुछ स्टूडेंट होते हैं जो टेक्नोलॉजी में बड़े वेल वर्स्ड होते हैं, कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको अभी टेक्नोलॉजी में जो गैजेट्स हैं उनको इस्तेमाल करने के बहुत नए नए तरीके नहीं आते। इसके अंदर हमारे पास जो अच्छी चीज़ आती है वो ये आती है कि आप स्टूडेंट को कह सकते हैं कि वाइट बोर्ड पे आएँ, आपको जो जो भी तरीके आते हैं वो आप यहाँ लिख सकते हैं, अपने स्टूडेंट से शेयर कर सकते हैं, या आप अपने ग्रुप में वर्कशॉप करा सकते हैं या दूसरे स्टूडेंट को पाँच से दस मिनट दे सकते हैं और सिखा सकते हैं कि ये कैसे करना है। आप बच्चे वाइट बोर्ड पे या ख़ुद पेपर पे पोस्टर बना के ला के चिपका सकते हैं, तस्वीरें लगा सकते हैं कि इन गैजेट को ऐसे इस्तेमाल किया जाता है, हमें ये ऐसे आता है, ये वेबसाइट्स हैं, ये लिंक्स हैं जिनके थ्रू जाके आप सीख सकते हैं कि इन गैजेट को कैसे इस्तेमाल करना है। तो ग्रुप वर्क में स्टूडेंट ही स्टूडेंट का एक बहुत ही अच्छा रिसोर्स होता है टेक्नोलॉजी को लर्न करने का और अपनी असाइनमेंट को बेहतरीन तरीके से कर लेने का।